हेलो एवरीवन, आज हमें करना है chapter 2 which is polynomials. Okay, तो जो पॉलिनोमियल्स है उसमें हमें करना है आज एक्सरसाइज 2.1। डियर, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, अगर मुझे सिर्फ एक्सरसाइज 2.1 करवानी हो ना तो ये विद इन 2 मिनट्स कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप देखेंगे तो इस वीडियो का लेंथ अराउंड 35 मिनट्स का है, जिसमें आपको, अ, स्टार्टिंग के 30 मिनट्स सिर्फ इसका इंट्रोडक्शंस मैंने बताया है। पूरा कंप्लीट पॉलिनोमियल्स के बारे में डिटेल में मैंने बताया कि इसका ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशंस क्या होगा, ज्योमेट्रिकली हम कैसे इसको जानते हैं, इसके लीनियर पॉलिनोमियल को, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को, फिर उसके बाद आपको क्यूबिक पॉलिनोमियल का ग्राफिकल तरीके से मैंने 2-3 एग्जांपल्स लेके समझाएँ। एक बार आप इसके इंट्रोडक्शन से देख लेंगे ना, आपको इतना अच्छा लगेगा, आपको लगेगा कि पॉलिनोमियल्स में आप का-, काफ़ी चीज़ें नई नई चीज़ें सीखे हैं। सिर्फ 2.1 एक्सरसाइज देखनी हो तो आप एंड में जाकर 3 मिनट्स देख लें, एंड का 3 मिनट्स है ना, आफ्टर, uh, 30 मिनट्स आप देख लेंगे तो आपको एक्सरसाइज के बारे में वहाँ मिल जाएगा। बट फ़ायदा क्या है आपको? फ़ायदा कुछ नहीं है, क्योंकि कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। होता क्या है कि जो भी unseen questions, heavy questions, difficult questions आते हैं तो आप अनेबल हो जाते हैं उसको सॉल्व करने में। इसके पीछे बस एक ही रीज़न है कि आपने कॉन्सेप्ट में काम नहीं किया है। कभी भी किसी भी एक्सरसाइज का कॉन्सेप्ट बहुत रोल प्ले करता है। अगर कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ जाता है तो क्वेश्चंस करना not a big deal, you can solve those questions yourself. Firstly you have to command over the concept, ठीक है। इसलिए आज जो आपको मैं बता रहा हूँ 2.1 विद इंट्रोडक्शंस, ठीक है। डियर, मैं एक बात आपसे और बताना चाहता हूँ, क्लास टेंथ के सारे वीडियोस अपलोड किया, अ, किए जा रहे हैं, कंप्लीट सिलेबस में अपलोड करूँगा। अगर चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। बेल आइकन जब प्रेस करेंगे, अगर वहाँ पे ऑल का ऑप्शन आता है तो ऑल के ऑप्शन को क्लिक कर दिया करें। इससे फ़ायदा ये होगा, मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगा उसकी डायरेक्ट नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहेंगी। डियर, मैं आपसे एक बात और बताना चाहता हूँ, अगर क्लास ट्वेल्थ के कोई भी आपके ब्रदर सिस्टर या कोई भी रिलेटिव्स या फैमिली में कोई भी हैं तो क्लास ट्वेल्थ के इस पर कंप्लीट वीडियोज़ अपलोड किए जा चुके हैं, ठीक है। तो आप उन, इस चैनल का लिंक आप उनको भी शेयर कर सकते हैं, खुद भी बेनिफिट्स लें, उनको भी बेनिफिट्स दें। ओके, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 2.1 पॉलिनोमियल्स का इंट्रोडक्शन प्लस एक्सरसाइज। ओके,
तो चलिए हम देखते हैं पॉलिनोमियल क्या होता है हमारा। तो पॉलिनोमियल में सबसे पहले हमें जो अपने क्लास नाइन्थ में जो पॉलिनोमियल अपने पढ़ा है उसका मैं थोड़ा सा ब्रीफ बातें यहाँ बता देता हूँ, ठीक है ना, एक बार रिकॉल हो जाएगा। उससे बेनिफिट ये होगा कि फिर क्लास टेंथ के जो पॉलिनोमियल्स है समझने में आपको आसानी होगी, ठीक है। तो <clears throat> देखते हैं, क्लास नाइन्थ में हमने लीनियर पॉलिनोमियल पढ़ा था। और लीनियर पॉलिनोमियल क्या होता है, जो हमारा ए एक्स प्लस में बी के फॉर्म में होता है, जनरल फॉर्म है पॉलिनोमियल का, और ए हमारा जीरो से इक्वल नहीं होता है। अगर ए जीरो हो जाएगा तो फिर ये हमारा लीनियर पॉलिनोमियल नहीं होगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हमने मान लिया कि हमारा जो लीनियर पॉलिनोमियल है पी एक्स, जो हमारा है पी एक्स, क्योंकि हमने पॉलिनोमियल को पी एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है ना। तो पी एक्स हमारा क्या है, थ्री एक्स प्लस टू, ये हमारा क्या है, लीनियर पॉलिनोमियल है।
फिर पी एक्स हमारा क्या, फोर एक्स माइनस में सेवन है। ये हमारा लीनियर पॉलिनोमियल क्यों है कि चूंकि हमारा जो वेरिएबल है, वेरिएबल का जो पावर है, जो डिग्री है, है ना, वो क्या हमारा वन है। जो मैक्सिमम डिग्री यहाँ पे कितना हमारा ये वन है, देखिए यहाँ भी वन है और यहाँ भी वन है। तो यहाँ लिखा मैंने a polynomial of degree one is called a linear polynomial. वो सारे के सारे पॉलिनोमियल जिसके डिग्री जो होते हैं, डिग्री कहते हैं, जो ये वेरिएबल है, वेरिएबल की जो पावर है इसे डिग्री कहते हैं, ठीक है ना। ये वन होता है तो उससे हम क्या बोलते हैं, लीनियर पॉलिनोमियल कहते हैं। बात समझ में आपको आ रही है। एक बात याद रखेंगे, ये हमारा पॉलिनोमियल है, लेकिन अगर यही फोर एक्स माइनस में सेवन इक्वल टू जीरो होती क्या होगा, इक्वेशन होगा। ये क्या होगा, लीनियर इक्वेशन, ये लीनियर इक्वेशन होगा। बट ये फोर एक्स माइनस में सेवन बस इतना लिखा हुआ है तो ये क्या हमारा लीनियर पॉलिनोमियल है, ठीक है, इतनी बातें। तो इसीलिए हम पॉलिनोमियल को पी एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं। तो अब ये मत सोचना सर आपने पी एक्स से क्यों लिखा, यहाँ पे आपने पी मान लेते यहाँ पी यू क्यों नहीं लिखा। अगर मान लीजिए ये आपका यहाँ पे जो पॉलिनोमियल है ये किसके वेरिएबल क्या हमारा वेरिएबल एक्स के फॉर्म में, इसलिए हमने पी एक्स लिखा है, ठीक है ना। अगर यहाँ पे क्या मान लेते हैं सिक्स you plus में नाइन है तो यहाँ पे यू है तो पी यू है। अगर यहाँ पे पी वाई होता, ठीक है ना, अगर यहाँ मान लो थ्री वाई प्लस में नाइन होता, थ्री वाई प्लस नाइन, तो इसे पी वाई मानते हैं, ठीक है ना। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है छोटी चीज़ों में, ठीक है ना, इतनी बातें। तो आपको समझ में आ गया कि लीनियर पॉलिनोमियल क्या होता है, जिसका डिग्री जो होता है वेरिएबल का डिग्री वन होता है उसे हम कहते हैं लीनियर पॉलिनोमियल, ठीक है। और भी एग्जांपल हमने यहाँ लिख दिया है रूट टू एक्स प्लस में थ्री, ये भी हमारा लीनियर पॉलिनोमियल है। वाई प्लस फाइव, एक्स माइनस में थ्री बाई फोर या four by three x plus one etcetera, ये सारे के सारे एग्जाम्पल आपके हैं लीनियर पॉलिनोमियल के, ठीक है। जैसे मैं बता रहा हूँ कि मैं अभी ब्रीफली आपको क्लास नाइन्थ में क्या पढ़ा था वो बता रहा हूँ, ठीक है। अगर आपको याद आता है तो आप आगे की तरफ बढ़ सकते हैं, बट बेस्ट है कि आप इसे वॉच कर लें तो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा, ठीक है ना, सारी चीज़ें रिकॉल हो जाएगी आपकी, ठीक है। अब बात आती है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हमारा क्या होता है, जैसे कि हमने यहाँ लिख दिया क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का two x square plus three x plus four या एक्स का स्क्वायर माइनस में सेवन एक्स प्लस में टू, ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। अब पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री टू है ना, जिस पॉलिनोमियल का हाईएस्ट डिग्री टू हो उससे हम क्या बोलते हैं, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कहते हैं। A polynomial of degree two is a quadratic polynomial, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखें ये हमारा एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है क्योंकि इसका डिग्री क्या है हमारा हाईएस्ट टू है। ये भी हमारा क्वाड्रेटिक है, वाई स्क्वायर माइनस टू, ये भी क्वाड्रेटिक है, ये भी हमारा क्या क्वाड्रेटिक है, ठीक है। ये कांस्टेंट है, यहाँ पे हमारा एक्स स्क्वायर है, ये प्लस में रूट फाइव एक्स है। तो हमने देखा यहाँ पे जो वेरिएबल है, वेरिएबल में सबसे मैक्सिमम पावर कितना है, टू है, तो डिग्री टू है, तो क्वाड्रेटिक है। ये भी क्वाड्रेटिक है, ठीक है ना, ये भी क्वाड्रेटिक है, ये भी क्वाड्रेटिक है, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे हमारा जो ये पॉलिनोमियल है पी वाई के फॉर्म में, ये हमारा पी एक्स के फॉर्म में, पी यू के फॉर्म में, पी वी के फॉर्म में, ये पी जेड के फॉर्म में, पी जेड इक्वल टू इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। इतनी बातें। जनरल फॉर्म हमें पता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का होता है ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी होता है, इसका जनरल फॉर्म यही होता है। जहाँ ए हमारा जीरो से इक्वल नहीं होना चाहिए क्योंकि ए जीरो होते ही हमारी क्वाड्रेटिक नहीं रहेगा, फिर ये हमारा क्या बन जाएगा, लीनियर बन जाएगा। अगर मैं ए की जगह जीरो लिख दूंगा तो ये जीरो हो जाएगा, फिर क्या बन जाएगा, लीनियर, इसलिए a not equal to zero, ठीक है। इसलिए हमने यहाँ लिख दिया ए बी सी, यहाँ पे हमारा ए बी सी क्या है, ए बी सी जो हमारा वो रियल नंबर है और ए हमारा जीरो से इक्वल नहीं होनी चाहिए, तो ये हमारा क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, ठीक है। इसके बाद देखते हैं अगले पेज पे, यहाँ पे इसमें देखिए ये हमारा क्या है, क्यूबिक पॉलिनोमियल। क्यूबिक पॉलिनोमियल क्या होता है, जैसे एक्स क्यूब है प्लस में टू एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स माइनस सेवन, ये हमारा एग्जाम्पल है क्यूबिक पॉलिनोमियल का। और क्यूबिक पॉलिनोमियल क्या होता है, जिसका डिग्री कितना होना चाहिए, थ्री, मतलब जो पॉलिनोमियल गिवन है उसका हाईएस्ट डिग्री कितनी होनी चाहिए, थ्री होनी चाहिए, ठीक है ना। और वो ऐसा होता है तो उसे हम कहते हैं क्यूबिक पॉलिनोमियल। ये भी हमारा एग्जाम्पल है क्यूबिक पॉलिनोमियल। देखो यहाँ पे ये हमारा क्या एक्स के फॉर्म में था इसलिए हमने पी एक्स लिया, यहाँ पर एस के फॉर्म में इसलिए हमने पी एस लिया, ठीक है, इतनी बातें। और जनरल फॉर्म जो हमारा होता है क्यूबिक पॉलिनोमियल का, ए एक्स क्यूब प्लस में बी एक्स स्क्वायर प्लस में सी एक्स प्लस में डी होता है। ए बी सी डी यहाँ पे हमारा रियल नंबर होता है और ए जीरो से इक्वल नहीं होनी चाहिए। अगर ए जीरो से इक्वल हो जाएगा तो यहाँ पर जीरो लिखने पे ही फिर ये हमारा क्यूबिक नहीं क्वाड्रेटिक बन जाएगा। क्या बन जाएगा, या तो क्वाड्रेटिक बन जाएगा या लीनियर बन जाएगा, ठीक है, डिपेंड करता है, समझेंगे यहाँ पे, ठीक है ना। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, टू पॉइंट वन जो एक्सरसाइज है, अगर सिर्फ मुझे वो करवाना हो ना तो टू मिनट्स काफ़ी है, दो मिनट में सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। लेकिन जो ये वीडियो का लेंथ आपको ज़्यादा हो रहा है, ज़्यादा होगा, सिर्फ इसलिए होगा कि मैं आपको कॉन्सेप्ट देना चाहता हूँ। अगर आप कॉन्सेप्ट के साथ पढ़ना चाहेंगे तो फिर टाइम लगेगा, ठीक है ना। आप समझेंगे यहाँ पे अगर मैंने लिख दिया एक्स क्यूब प्लस में थ्री एक्स प्लस में नाइन, यहाँ लिख दिया टू एक्स क्यूब, ठीक है ना, ये हमारा क्या है, क्यूबिक पॉलिनोमियल है, क्योंकि हमारा हाईएस्ट डिग्री कितना है यहाँ पे थ्री है। अगर मैं इसको जीरो कर दूं, अगर मैं इसे जीरो कर दूं, एक्स क्यूब कर दूं, प्लस में ये क्या है थ्री एक्स है प्लस में नाइन है, तो ये तो जीरो हो जाएगा, तो ये हमारा क्या बन गया, लीनियर बन गया, ठीक है कि नहीं। तो अब ये हमारा यहाँ पे ए के प्लेस पे यहाँ टू है, तो ये जीरो नहीं होना चाहिए। जीरो होने पे, जीरो होने पे या तो ये क्वाड्रेटिक भी बन सकता है, ये लीनियर भी बन सकता है, या ये कांस्टेंट भी बन सकता है। कांस्टेंट कैसे, सपोज कोई आपका ऐसा गिवन है पी एक्स इक्वल टू मान लेते हैं यहाँ पे थ्री एक्स क्यूब है प्लस में नाइन है, ठीक है ना। अगर इसके जगह जीरो आ जाएगा तो सिर्फ नाइन बचेगा, तो ये हमारा कांस्टेंट पॉलिनोमियल हो गया। बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है? तो ये आपका जनरल फॉर्म आपको हो गया क्यूबिक पॉलिनोमियल का, ठीक है ना। अब देखते हैं पॉलिनोमियल क्या नहीं होता है। पॉलिनोमियल जैसे कि यहाँ पर रूट एक्स प्लस में थ्री है, ये हमारा पॉलिनोमियल नहीं है। पॉलिनोमियल इसलिए नहीं है क्योंकि जो भी आपका पॉलिनोमियल होता है उसका जो डिग्री होता है ना, डिग्री यहाँ लिख दिया है हमने, four polyno four polynomials degree must be whole number only, सिर्फ होल नंबर। इसका जो डिग्री होता है ना, इसके जो वेरिएबल की पावर में जो डिग्री होता है, ऑर्डर जो डिग्री जो होता है सॉरी, वो क्या होना चाहिए, होल नंबर होना चाहिए, या तो जीरो या वन या टू या थ्री। बट यहाँ पे हमने क्या लिखा है, रूट थ्री एक्स। तो रूट एक्स के बारे में पता है, रूट एक्स क्या होता है, एक्स की पावर में वन बाई टू। ये वन बाई टू जो हमारा है होल नंबर नहीं है, इसलिए ये हमारा क्या नहीं है, पॉलिनोमियल नहीं है। ये भी हमारा पॉलिनोमियल नहीं है क्योंकि ये हमारा नीचे में आ गया, ठीक है, नीचे में आने मतलब ये हमारा पॉलिनोमियल नहीं है, ठीक है ना। ये भी हमारा पॉलिनोमियल नहीं है। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अगर कहीं सपोज आपने वन बाई एक्स लिखा है, वन बाई एक्स का क्या मतलब होता है, एक्स की पावर माइनस का वन, तो ये माइनस वन हमारा होल नंबर नहीं है, इसलिए हमारा ये वन बाई एक्स इस फॉर्म में आता है, तो हमारा क्या नहीं होता है, पॉलिनोमियल नहीं होता है। अगर वन बाई एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है, एक्चुअली इसका आप ऊपर लेके जाएंगे तो एक्स की पावर माइनस टू होगा, ये भी हमारा होल नंबर नहीं है, इस फॉर्म में भी आने पर भी हमारा क्या नहीं होता है, पॉलिनोमियल नहीं होता है, ठीक है ना। बात समझ में आई? तो यहाँ पे लिख दिया है here root three root x plus three not a polynomial because degree हमारा यहाँ पे क्या हो रहा है, वन बाई टू हो गया, जो कि होल नंबर नहीं है। बात समझ में आपको आ रही है?
तो ये बेसिक चीज़ें थी आपको पॉलिनोमियल के बारे में जो मैंने यहाँ बता दिया है। इसके बाद आगे देखते हैं, इसे नोट डाउन करना चाहते हैं तो इसे आप नोट डाउन कर सकते हैं। चलिए हम देखते हैं जीरो ऑफ अ पॉलिनोमियल, ठीक है ना। तो जीरो ऑफ पॉलिनोमियल में सबसे पहले जो हम वर्क करने जा रहे हैं वो लीनियर पॉलिनोमियल में, ठीक है। हमें पता है जनरल फॉर्म लीनियर पॉलिनोमियल का ये होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमने बताया कि ये हमारा पॉलिनोमियल एक्स वेरिएबल में है, तो इसलिए हमने इससे पी एक्स मान लिया, पी एक्स इक्वल टू में एक्स प्लस बी। हमारा टॉपिक क्या है, जीरो ऑफ अ पॉलिनोमियल। ये क्लास नाइन में पढ़ चुके हैं, थोड़ा सा मैं ब्रीफ बता रहा हूँ इसका, ठीक है। अगर मुझे इस पॉलिनोमियल का जीरो निकालना है तो हम फोर जीरोज हमने क्या किया, जो पी एक्स है इसको इक्वेट करेंगे जीरो से, ठीक है ना। इक्वेट करेंगे जीरो से तो पी एक्स हमारा क्या है, एक्स प्लस बी, तो x plus b equal to में जीरो हो गया। ये प्लस बी इधर आने पे क्या माइनस का बी होगा, और ए मल्टीप्लाई में या डिवाइड में हो गया, तो एक्स इक्वल टू जो हमारा माइनस का बी बाई ए है, ये तो माइनस का बी बाई जो एक्स की वैल्यू जो माइनस का बी बाई ए है, इस पॉलिनोमियल का क्या है, जीरो का लाएगा, जीरो ऑफ दिस पॉलिनोमियल. कैसे अभी बताऊंगा एग्जाम्पल के साथ। अब यहाँ देखिए माइनस का बी बाई ए है, तो बी क्या है हमारा, जो बी हमारा है ना वो कांस्टेंट है, ये हमारा क्या है कांस्टेंट पार्ट है, ये हमारा क्या है वेरिएबल टर्म है, ये हमारा कांस्टेंट टर्म है, ये हमारा वेरिएबल टर्म है, ठीक है ना। तो ये माइनस जहाँ पर बी, बी की जगह हमने क्या लिख दिया कांस्टेंट टर्म अपॉन में ए हमारा क्या है, ए जो हमारा है इस वेरिएबल का क्या है कोफिशिएंट है, तो क्या है कोफिशिएंट ऑफ एक्स, तो ए हमारा क्या है कोफिशिएंट ऑफ एक्स। जब भी लीनियर पॉलिनोमियल हमारा गिवन है उसको जीरो निकालना हो तो आप डायरेक्टली माइनस कांस्टेंट अपॉन में कोफिशिएंट ऑफ एक्स लिख सकते हैं डायरेक्ट। जैसे फॉर एग्जांपल हमारा एक हमारा टू एक्स प्लस थ्री है, इसका हमें क्या निकालना है, जीरो निकालना है। तो अगर मैं यहाँ जो इसे सॉल्व किया ना, इसे सॉल्व नहीं करना चाहते, अगर डायरेक्ट निकालना चाहते तो आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं। कैसे देखिए यहाँ पे फॉर्मूला हमने क्या बताया, माइनस बी बाई ए, तो ये हमारा क्या टू एक्स प्लस थ्री है, टू एक्स प्लस थ्री है, तो फॉर्मूला होता है माइनस का बी, तो बी के प्लेस पे क्या है थ्री अपॉन ए, ए के प्लेस पे क्या है टू, आंसर कितना माइनस का थ्री बाई टू हो गया, है ना। तो माइनस का थ्री बाई टू है ना। अब इस तरीके से निकाला ना, जीरो ऑफ पी एक्स हमारा क्या आएगा, माइनस का बी बाई बी की जगह पे माइनस का थ्री और ए के प्लस पे क्या है टू है। अब चेक करना है, जैसे कि अभी बताया मैंने जीरो ऑफ पी एक्स हमारा माइनस का थ्री बाई टू है, तो माइनस का थ्री बाई टू जो है इस पॉलिनोमियल का जीरो कैसे है वो देखें आप। जो हमारी जो एक्स की वैल्यू आई एक्चुअली जो माइनस का थ्री बाई टू क्या है एक्स की वैल्यू है, एक्स इस एक्स की वैल्यू को आप यहाँ पुट करें, यहाँ पुट करेंगे तो जो पी एक्स है ना जीरो हो जाएगा। देखिए जहाँ एक्स वहाँ माइनस का थ्री बाई टू पुट किया, ये टू है, जहाँ पे एक्स वहाँ माइनस का थ्री बाई टू और ये हमारा थ्री है, ये टू से ये टू कैंसिल हो गया, तो माइनस थ्री प्लस थ्री ये कैंसिल हो गया तो जीरो। देखिए माइनस थ्री बाई टू पे जीरो आ गया, मतलब जो ये एक्स की वैल्यू जो है माइनस का थ्री बाई टू पे, ये जो हमारा पॉलिनोमियल क्या आ रहा है जीरो आ रहा है, इसलिए इसको माइनस थ्री बाई टू को हम क्या बोलते हैं zero of this linear polynomial, है ना। इसका स्टैंडर्ड फॉर्म हमारा क्या हो जाएगा, इसका स्टैंडर्ड फॉर्म बोल सकते हैं, अगर कोई भी आपको इस वाले फॉर्म में गिवन है, ठीक है ना, पॉलिनोमियल लीनियर पॉलिनोमियल, तो इसका जीरो क्या कहलाएगा, माइनस का b by a comma zero, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए माइनस का थ्री बाई टू यहाँ पुट करने पे, क्योंकि आप पी एक्स को हम क्या बोलते हैं, पी एक्स को वाई बोलते हैं, क्या बोलते हैं पी एक्स को वाई। अभी आगे मैं इसके बारे में बताऊंगा, पी एक्स हमारा क्या होता है वाई होता है, ठीक है ना।
तो y इक्वल टू कितना आ गया, टू एक्स प्लस थ्री। अब यहाँ पे हम पुट कर रहे हैं माइनस का थ्री बाई टू, तो y की वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो आ रही है। X की वैल्यू आपको है माइनस का थ्री बाई टू, तो y की वैल्यू कितनी, जीरो आ रही है। तो कोऑर्डिनेट क्या बनेगा, माइनस का three by two comma zero. बस ये हमारा y के लिए है, ये हमारा x के लिए है, ये हमारा x है, ये हमारा क्या पी एक्स है। पी एक्स बोल दो या y बोल दो, मर्जी आपकी है, ठीक है। इतनी बातें है ना, इससे नोट डाउन कर लें। अभी हमने आपको लीनियर पॉलिनोमियल का जीरो बताया है, अब मैं बताने जा रहा हूँ आपको क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का, ठीक है ना। तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में आपको पता है कि इसका जो हमारा जनरल फॉर्म होता है वो होता है a x square plus b x plus में c, a not equal to zero, है ना। तो हमने यहाँ पे एक पॉलिनोमियल ले लिया है। अभी यहाँ पे मैं ब्रीफली बता रहा हूँ इसके बारे में, आगे मैं स्टडी करना है, हमें 2.2 में स्टडी करनी है इसके बारे में, ठीक है ना। तो अब हमारा यहाँ पे एक हमारा क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल गिवन है यहाँ पे हमारा, ठीक है ना। अब हमने यहाँ पे x की वैल्यू एक बार लिया माइनस का वन और फोर लिया, ठीक है ना। अगर मैं यहाँ पे माइनस वन पुट करूँगा, यहाँ जहाँ पे x वहाँ माइनस वन पुट किया, ठीक है, तो माइनस वन का स्क्वायर माइनस में वन, फिर माइनस का फोर, माइनस वन का स्क्वायर वन हो गया, माइनस माइनस प्लस का थ्री, ये माइनस फोर है, फोर माइनस फोर ये कैंसिल होने पर जीरो आ गया। तो p माइनस वन पुट करने में कितना आ रहा है आपको, जीरो आ रहा है, ठीक है ना। अब इस तरीके से मैं यहाँ पे x की जगह पे क्या पुट कर रहा हूँ, फोर। अगर मैं यहाँ फोर पुट करूँगा तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, यहाँ पे फोर पुट करने में कितना आएगा, ट्वेल्व माइनस का फोर है, तो कितना आएगा, सिक्सटीन माइनस सिक्सटीन है ना, सॉल्व करने पे जीरो। तो पी फोर पे भी कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है हमारा। तो हमने यहाँ पे देखा है एज पी माइनस वन पे भी जीरो आ रहा है एंड पी फोर पे भी जीरो आ रहा है, तो minus one and four are called the zeros of the quadratic polynomial. जो ये हमारा क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, उस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का हमारा जो ये है माइनस का वन और फोर क्या कहलाएगा, जीरो, है ना, जीरोज। बात समझ में, क्योंकि आप खुद देखें ना, इसमें माइनस वन पुट करते ही ये जीरो हो जा रहा है, ठीक है कि नहीं। यहाँ पे आप माइनस, यहाँ पे प्लस का फोर पुट कर रहे हैं तो भी हमारा क्या जीरो हो जा रहा है, ठीक है ना। तो इसलिए हम क्या बोलेंगे, माइनस वन और फोर को बोलेंगे zeros of this quadratic polynomial. इसके बारे में अभी आगे में मैं आपको डिटेल में और बताऊंगा, ठीक है ना। बस यहाँ समझाने के लिए, क्योंकि मैंने लीनियर बताया था तो मैंने यहाँ पे क्यूबिक बता दिया, इस तरीके सॉरी क्वाड्रेटिक बता दिया। इस तरीके का क्यूबिक भी होगा तो क्यूबिक वाला को मैं डायरेक्टली भी आगे बताऊंगा, ठीक है ना। इससे नोट डाउन कर लें आप। अब हम देखते हैं geometrical meaning of the zeros of a polynomial. ये ज्योमेट्रिकल मीनिंग क्या होता है, इंपॉर्टेंट है, समझेंगे ध्यान से। सिर्फ आप क्वेश्चंस करने के लिए मत पढ़ें, ठीक है ना, आप नॉलेज के लिए पढ़ें, ठीक है ना। कि आप अगर एक बार आपके अंदर नॉलेज आ सकती है तो आप इन फ्यूचर किसी को पढ़ा भी सकते हैं। तो कब पढ़ा पाएंगे आप, जब आपके अंदर खुद की वो नॉलेज होगी तो, डेप्थ नॉलेज होगी तो, ठीक है ना। इसलिए इंट्रोडक्शन पार्ट किसी भी एक्सरसाइज का बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, उसको केयरफुली देखा करें। टाइम लगता है, टाइम दिए, टाइम देंगे तो ही आप अच्छी चीज़ें रिसीव कर पाएंगे, ठीक है ना। मैंने आपको क्या बताया, इस जो 2.1 है दो मिनट में, within two minutes I can finish exercise two point one. But मैं आपको क्या कर रहा हूँ, पूरा इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ, सारी चीज़ें डिटेल में बता रहा हूँ, ठीक है ना। तो इसको समझेंगे। Geometrical meaning of zeros of a polynomial क्या होता है उसको समझते हैं। पहले मैं लीनियर पॉलिनोमियल पे काम कर रहा हूँ, ठीक है कि नहीं। हमने मान लिया कि हमारा टू एक्स प्लस फोर हमारा एक लीनियर पॉलिनोमियल है, उसको पी एक्स मान लिया। आपको बता पता ही पहले से कि पी एक्स ही हमारा क्या होता है, वाई होता है। आप इसको ध्यान से समझेंगे, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। एक बार मैं चाहता हूँ कि आप उसको <clears throat> रटे नहीं समझें। अगर कहीं पे P x equal to जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है क्या है, टू एक्स प्लस में फोर लिखा हुआ है। अगर मैं पी एक्स को मान ले, अगर यहाँ पे सपोज मैंने एक्स की वैल्यू वन डाल दी, वन डाल दी, तो वन डालने में कितना आएगा, टू इंटू में वन प्लस में फोर आएगा, है ना। तो यहाँ पे वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स आ गया। तो अभी जो वैल्यू जो आपने पुट किया है एक्स के प्लेस पे वन पुट किया है, तो वैल्यू कितनी आई, सिक्स आ गई। तो आप बताइए कोऑर्डिनेट बना ना, तो पहले वाले को हम क्या बोलते हैं, एक्स बोलते हैं, दूसरे वाले को क्या बोलते हैं, वाई बोलते हैं। अगर एक्स एक्सिस वाई एक्सिस पे कोई पॉइंट मान लीजिए यहाँ पे टू कॉमा थ्री, तो आप क्या बोलते हैं, ये एक्स एक्सिस के लिए है, और ये क्या होता है, ये थ्री किसके लिए होता है, वाई एक्सिस के लिए होता है, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है। जैसे हमने पी एक्स की जगह पे वन पुट किया तो ये हमारी एक्स की वैल्यू हो गई। वन पुट करने के बाद जो पी वन है, पी ऑफ वन है, ये क्या सिक्स आया, सिक्स किसके लिए, वाई के लिए आया, ठीक है ना। तो ये जो पी वन हमारा क्या वाई है, ये पूरा पी वन, इसलिए हम पी एक्स को क्या बोलते हैं, वाई बोलते हैं। अगर मुझे नंबर लाइन पे दिखाना होगा तो एक्स की वैल्यू वन यहाँ पे होगा, सिक्स कुछ यहाँ पे होगा, ठीक है कि नहीं। तो जो, जो आपका ये वाई है, इसी वाई को हम क्या बोलते हैं, पी एक्स बोलते हैं। जो ये आपका एक्स एक्सिस है और जो ये एक्स की वैल्यू जो है, ये एक्स, ये हमारा किसके लिए आता है, एक्स एक्सिस के लिए आता है, और वाई पे क्या आता है हमारा पूरा का पूरा ये पी एक्स आता है। समझ बात आ रही है आपको, ठीक है ना। इसको और मैं यहाँ समझा रहा हूँ, समझेंगे आप, ठीक है। तो पी एक्स को हमने क्या, हमें पता है कि पी एक्स हमारा वाई होता है, तो हम पी एक्स की जगह पे वाई लिख दिया, ये टू एक्स प्लस का फोर है, हमने यहाँ से पॉइंट ले लिया, एक्स की वैल्यू जीरो पे वाई की वैल्यू फोर, वाई की वैल्यू जीरो पे एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, माइनस का टू, ठीक है ना। हमने यहाँ पर एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस का ग्राफ ड्रॉ कर लिया, ठीक है ना। अब जीरो पे फोर हमारा यहाँ पे आएगा, माइनस टू पे जीरो हमारा यहाँ पे आएगा, यहाँ से हमने लाइन को ड्रॉ कर दिया, ठीक है ना। लाइन को हमने क्या कर दिया, ड्रॉ कर दिया। ड्रॉ किया तो हमने देखा कि कट कहाँ पे कर रही है, माइनस टू कॉमा जीरो पे ये एक्स एक्सिस को कट कर रही है, ठीक है ना। कहाँ पे कट कर रही है, माइनस टू कॉमा जीरो पे, और वाई एक्सिस को कट कर रही है जीरो कॉमा फोर पे, ठीक है ना। अभी हमें वाई एक्सिस मतलब नहीं, हमें एक्स एक्सिस को देखना है। अब बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, इसको भूल जाइए आप, मैंने यहाँ पे क्या किया है। अभी जिस तरीके से हमने आपको यहाँ पे बताया था ये वाला कि <clears throat> अगर आपको जीरो निकालना है, अगर कोई आपका लीनियर पॉलिनोमियल गिवन है तो जीरो निकालने के लिए क्या होता है, माइनस का b by a, minus b by a करेंगे, इसका जीरो निकल जाएगा, है ना। तो अगर मुझे इसका जीरो चाहिए तो जीरो कैसे निकलेगा, माइनस का बी बाई ए, तो बी के प्लेस पे क्या है, फोर, फॉर्मूले से माइनस आएगा, ये हमारा क्या फोर है, अपॉन ए की वैल्यू कितनी है, टू है, तो कैंसिल करने पे कितना आएगा आपको, ये माइनस का टू, माइनस का टू आएगा ना, माइनस का टू। बात समझ में आ रही है ना। आप खुद देखिए यहाँ पर ये माइनस टू क्या है, ये माइनस टू एक्स है, है ना, एक्स की वैल्यू माइनस बी बाई है, तो ये हमारा एक्स की वैल्यू आई है, ठीक है, तो माइनस का टू है ना। तो ये जो हमारा देखिए यहाँ पे ये माइनस टू किसके लिए है, ये आपको एक्स के लिए है। यहाँ पे वाई की वैल्यू कितनी है, जीरो। ये आपको पता है ना एक्स एक्सिस पे वाई की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। तो जहाँ पे एक्स एक्सिस को कट किया तो ये माइनस का टू क्या है, ये माइनस का टू जो आपका है इस पॉलिनोमियल का जीरो है। आप चेक करना चाहते हैं चेक कर लें, यहाँ पे माइनस टू पुट करें, अगर मैं p माइनस टू पुट करूंगा तो टू इंटू माइनस टू और प्लस में फोर, तो कितना आएगा, माइनस का फोर प्लस में फोर, कितना जीरो आ गया। तो p माइनस टू पे वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो आ रही है। p माइनस टू एक्चुअली है क्या, y है। बात समझ में आई। देखिए माइनस टू पे y की वैल्यू कितनी, जीरो है, बात समझ में आई? तो जो इसका मतलब ये हुआ कि ये लीनियर एक्सिस, सॉरी ये लीनियर पॉलिनोमियल एक्स एक्सिस को जहां पे कट कर रही है वो वाला पॉइंट क्या कहलाएगा, उसका जीरो कहलाएगा। क्या कहलाएगा, जीरो कहलाएगा। बात समझ में आपको आ रही है? मैं रफली आपको डायग्राम बता रहा हूँ, रफली बता रहा हूँ। मान लीजिए कोई ये हमारा लीनियर इक्वेशन है, ठीक है ना, लीनियर पॉलिनोमियल है ये, है ना। मान लीजिए ये एक्स एक्सिस को वन पे कट कर रही है, वन पे, ठीक है ना, वन कॉमा जीरो। तो अब इस पॉलिनोमियल का जीरो क्या कहलाएगा, वन कहलाएगा। और मान लीजिए कोई हमारा ऐसा है, कोई पॉलिनोमियल ये ऐसे कट कर रही है, मान लेते ये वाला पॉइंट हमारा क्या है, three by two comma zero है, ठीक है ना। तो अब इस लीनियर पॉलिनोमियल का जीरो क्या कहलाएगा, माइनस का थ्री बाई टू, क्योंकि माइनस का थ्री बाई टू पे ही ये जीरो आ रहा है। बात समझ में आई? इसका, इससे हमें एक बात ये समझ में आया कि अगर हमें किसी भी, अ, लीनियर पॉलिनोमियल का जीरो निकालना है तो हमें बस ये देखना है कि वो एक्स एक्सिस को कहाँ पे कट कर रही है, जहाँ पे कट करती है वो पॉइंट क्या कहलाता है, उस पॉलिनोमियल का जीरो कहलाता है। अभी मैंने आपको प्रूफ करके बताया ना कि इसको अगर आप सॉल्व करेंगे माइनस बी बाई ए से कितना माइनस का टू आएगा, माइनस टू यहाँ पुट कर रहे थे जीरो आ रहा था, देखो माइनस टू पुट करने में जीरो आया, कहाँ पे आया, एक्स एक्सिस पे आया ना, ठीक है ना। अब हम काम किस पे कर रहे हैं, ये जो हमारा यहाँ पॉलिनोमियल है एक्स के फॉर्म में है, इसलिए हमने एक्स एक्सिस को लेकर चल रहे हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही है आपको? हाँ, अब इसको बिल्कुल ध्यान से देखेंगे और समझेंगे, है ना। जो मैंने यहाँ पे लिखा है इसको बहुत ही केयरफुली आप समझेंगे, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, you can see that the graph of y equal to two x plus four intersects the x axis at the point minus two comma zero, है ना। जो ये हमारा ग्राफ है एक्स एक्सिस को माइनस टू कॉमा जीरो पे क्या कर रही है, कट कर रही है, ठीक है। You also know that the zero of two x plus four, जो ये हमारा टू एक्स प्लस फोर है, you also know that the zero of two x plus four is minus two, है ना। जो ये टू एक्स प्लस फोर का हमारा जो जीरो है वो क्या है, माइनस का टू है, माइनस टू पुट करने पे जीरो हो रहा है, ठीक है। Thus the zero of the polynomial two x plus four is the x coordinate of the point where the graph of y equal to two x plus four intersect the x axis. तो क्वेश्चन में कह रहा है कि जो ये पॉलिनोमियल है, जो टू एक्स प्लस फोर जो पॉलिनोमियल है, तो इसका जीरो क्या होगा, जहां पर एक्स एक्सिस को ये हमारा जो ग्राफ है वो कट कर रही है। तो एक्स एक्सिस को कहाँ पे कट कर रही है, माइनस टू पे, तो माइनस टू क्या कहलाएगा, इसका जीरो कहलाएगा। बहुत सिंपल चीज है, बहुत सिंपल चीज है, बात समझ में आई? इतनी बात समझ में आ गई ना। इसके बाद आप यहाँ पे देखें, हमने क्या लिखा, in general for a linear polynomial x plus b, है ना, the graph of y equal to x plus b is a straight line. आपको पता है कि लीनियर पॉलिनोमियल हमेशा एक स्ट्रेट लाइन ही होता है, ठीक है ना, which intersect the x axis at exactly one point, namely minus b upon a comma zero. हमने यहाँ पे देखिए बताया था ना आपको कि माइनस बी ए जीरो ये क्या होता है, जहाँ पे कट करती है तो माइनस बी अपॉन ए क्या होता है, उसका जीरो होता है। बात समझ में आ रही नहीं आ रही है? वही तो हमने बताया यहाँ पे कि आपका जो y इक्वल टू में x plus b is a straight line which intersect the x axis, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, एट एग्जैक्टली वन पॉइंट, एक ही पॉइंट पे कट करती है, ऑलवेज एक पॉइंट पे, ठीक है ना। कौन लीनियर पॉलिनोमियल है, हमेशा एक्स एक्सिस को एक पॉइंट पे ही कट करेगी। जैसे हमने यहाँ पे एग्जांपल के थ्रू समझाया था, ठीक है ना, ये लीनियर पॉली एक जगह कट कर रही है, ये भी एक जगह कट कर रही है, ये भी एक जगह कट कर रही है ना, या वो ऐसे भी हो सकता है एक ही जगह कट करेगी, ठीक है ना।
तो यहाँ पे देखिए लीनियर नोट में linear polynomial x plus b has exactly one zero, तो उसमें कितने जीरो होंगे, एग्जैक्टली वन जीरो होंगे, वन मतलब वन ही जीरो होंगे। आप देखिए इससे पहले वाला जो मैंने आपको करवाया था क्वाड्रेटिक के लिए, क्वाड्रेटिक में हमारे कितने जीरो हुए थे, एक माइनस वन हुआ था और एक फोर हुआ था, सॉल्व किया था ना, माइनस वन पे भी जीरो आ रहा है, फोर पे भी जीरो आ रहा है। इसके बारे में मैं आगे बात करूंगा, ठीक है कि नहीं, ये कंप्लीटली आंसर नहीं है लेकिन आगे बात करूंगा। लेकिन भी क्वाड्रेटिक वाले में हमारे को कितने, एक दो, दो जीरो हुए ना, माइनस वन पे भी जीरो हो रहा है, फोर पे भी जीरो हो रहा है, बट लीनियर में एग्जैक्टली वन जीरो होगा क्योंकि एक ही पॉइंट पे कट करेगा एक्स एक्सिस को, तो सिर्फ एक जीरो होगा। बात समझ में आपको आ रही है, ठीक है ना। इसलिए यहाँ पे नोट लिखता है कि linear polynomial x plus b has exactly one zero, ठीक है ना। तो लीनियर पॉलिनोमियल जो हमारा है वो एग्जैक्टली वन जीरो इसमें होता है। मैंने एग्जाम्पल तो यहाँ पर लिख दिया एक्स एक्सिस है वाई एक्सिस है, यहाँ पर देखिए एक ही जीरो एक जगह कट कर रही है, एक जगह कट कर रही है एक जीरो होगा, एक जगह कट कर रही है एक जीरो होगा, एक जगह कट कर रही है एक जीरो हो रहा है, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है, इसे नोट डाउन कर लीजिए। इसे नोट डाउन करने के बाद फिर आपको ये वाले पेज को नोट डाउन करना है, ठीक है, इतनी बातें इसे नोट डाउन कर लिया आप। तो अब नेक्स्ट आपका क्या है, आपका क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स है। इससे पहले आपने किया था लीनियर पॉलिनोमियल, ठीक है। अब हमें देखना है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स में geometrical meaning of the zeros of a polynomial. हमें पता है इसका ये जनरल फॉर्म है, अभी मैं आपको जनरल फॉर्म पे ही बताऊंगा, ठीक है। इसके तीन केसेस होते हैं, तीनों केसेस के मैं समझाऊंगा आपको, उसके बाद एक एग्जाम्पल लेकर आपको समझा दूंगा, ठीक है ना। जो ये हमारा क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होता है ना, ये एक्चुअली पैराबोलिक फॉर्म में होता है। जो इस टाइप का जो शेप होता है ना, इसे पैराबोला बोलते हैं, इस टाइप का जो क्लास इलेवेंथ में आपको पढ़ना है, ठीक है ना। क्लास इलेवेंथ में इसके बारे में एक चैप्टर ही है, ठीक है ना, एक एक्सरसाइज है इसके बारे में, ठीक है। अभी यहाँ बस इतना समझना है कि जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है आपका, ये पैराबोलिक शेप में होता है। तो हमने केस वन में ले लिया यहाँ पे कि जो ये पैराबोलिक शेप में आपका है ना, ये एक्स एक्सिस को इस तरीके से जो डाउनवर्ड आ रही है, दो डिस्टिंक्ट पॉइंट पे कट कर रही है, यहाँ अपवर्ड जा रही है, दो डिस्टिंक्ट पॉइंट पे कट कर रही है। तो यहाँ हमने क्या लिखा, here the graph cuts x axis at two distinct point A and A dash, A and A dash, ठीक है ना। The x coordinate of A and A dash are the two zeros of the quadratic polynomial a x square plus b x plus में सी। तो हमने बताया था अभी आपको पीछे में जब लीनियर वाला बताया था कि एक्स एक्सिस को जितनी पॉइंट पे कट करती है उतने जीरोज होते हैं। तो लीनियर पॉलिनोमियल एक्स एक्सिस को एग्जैक्टली वन पॉइंट पे कट करती है तो एक जीरो। यहाँ पे देखा क्वाड्रेटिक जो हमारा पॉलिनोमियल है वो क्या कर रही है, एक्स एक्सिस को दो डिस्टिंक्ट अलग अलग पॉइंट पे कट कर रही है। तो यहाँ पे कितने जीरोज होंगे, टू जीरोज, यानी लिखा है ना टू जीरोज। तो इस यहाँ पे दो पॉइंट पे कट कर रही है तो टू जीरोज हो गए, ठीक है ना, इतनी बातें। अब यहाँ पे देखें और समझें, केस वन था ये, केस टू में, केस टू में आपका क्या है, यहाँ पे ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये हमारा पॉलिनोमियल है, डाउनवर्ड नीचे की तरफ ओपन किया हुआ है। इस एक्स एक्सिस को एक पॉइंट पे टच कर, एक पॉइंट को कट करके पास कर रही है, ठीक है ना। ये अपवर्ड है, एक पॉइंट को ही कट करके पास कर रही है। जैसे हमने यहाँ पे ए लिया था, ए डैश लिया था, तो यहाँ पर ए और ए डैश दोनों एक ही पॉइंट आ गया, यहाँ पे ए और ए डैश दोनों एक ही पॉइंट आ गया। तो यहाँ पर जो एक्स की वैल्यू होगी वो एक्स के जो दो वैल्यू आएंगी ना, जैसे यहाँ पे एक्स के दो अलग अलग वैल्यूज आ रही हैं, यहाँ पे जो एक्स के जो दो वैल्यू आएंगी दोनों सेम आ जाएगी, एक ही वैल्यू आएगी, ठीक है ना दोनों।
तो यहाँ लिख दिया हमने here the graph cuts the x axis at exactly one point, एक ही पॉइंट पे कट कर रही है, तो यहाँ पे कितने जीरो होंगे, यहाँ पे वन जीरो होगा, वन जीरो। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? केस थ्री देखते हैं, केस थ्री में क्या है। अब हमने देखा कि जो हमारा ये पैराबोला है एक्स एक्सिस को कट ही नहीं कर रही है, सीधा एग्जैक्टली अपवर्ड है, ये एग्जैक्टली क्या डाउनवर्ड है, मतलब एक्स एक्सिस को कट नहीं कर रही है, एबव एक्स एक्सिस है, ये बिलो एक्स एक्सिस है। जब कट नहीं कर रही है तो यहाँ पे क्या होगा, नो जीरो, क्योंकि एक्स एक्सिस को कट करने पे ही जीरो आ रहा है, ठीक है ना। यहाँ पे कट नहीं कर रही इसलिए नो जीरो, तो यहाँ पे क्या होगा, नो जीरो। यहाँ पे क्या लिखा हमने, it doesn't cut the x axis at any point so the quadratic polynomial has no zero, इसमें कोई जीरो होंगे नहीं। नोट में देखिए हमने क्या लिखा है, so you can see geometrically that a QP means quadratic polynomial can have either two distinct zeros और वन जीरो और नो जीरो। यहाँ पे हमने देखा कि दो अलग अलग जीरो हैं, दो जीरोज हैं, यहाँ पे कितने जीरोज हैं, टू जीरोज। यहाँ पे देखा वन जीरो, यहाँ पे देखा नो जीरो, यहाँ पे जीरो है ही नहीं है, नो जीरो। यहाँ पे क्या था, इस वाले केस में टू जीरोज। तो इसका मतलब ये हुआ, this also means that a quadratic polynomial has at most two zeros. इस तरीके से एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन में एट मोस्ट कितने जीरोज होंगे, टू जीरोज होंगे। एट मोस्ट मीन्स क्या होता है, ज्यादा से ज्यादा दो, या एक या एक भी नहीं। तो देखिए यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा दो है, यहाँ पे क्वाड्रेटिक में एक ही जीरो है, यहाँ पे एक भी जीरो नहीं है। तो इसका मतलब क्या है कि this also means that a quadratic polynomial has at most two zeros. तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में एट मोस्ट कितने जीरोज हो सकते हैं, टू जीरोज। और आप एक चीज देखिए, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हमारा है तो इसका डिग्री कितना होता है, टू। डिग्री टू है तो हमारा एटमोस्ट कितने जीरोज होंगे, दो जीरोज, या एक जीरो या एक भी जीरो नहीं। मैंने यहाँ एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझा रखा है, ठीक है कि नहीं। बात समझ में आपको आ रही है। इस वाले पॉइंट को आप नोट डाउन कर लें, ठीक है ना। तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का मैं एग्जाम्पल आपको एनसीईआरटी में है वो दिखा देता हूँ। देखें यहाँ पे ये y is equal to में, ध्यान से देखें, y is equal to में क्या हमारा है, एक्स स्क्वायर माइनस में थ्री एक्स माइनस का फोर है, ठीक है ना। जब इसको सॉल्व करेंगे, इसे सॉल्व करेंगे, हालांकि इस पे मैंने एग्जांपल बताया था आपको, यहाँ एक्स की वैल्यू वन पे ये जीरो आ रहा है और एक्स की वैल्यू सॉरी एक्स की वैल्यू माइनस वन पे जीरो आ रहा है और एक्स की वैल्यू फोर पुट करेंगे तो जीरो आएगा। अब यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे हमने ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस के लिए ना एक्स वाई कोऑर्डिनेट निकाल लें, है ना। हमने यहाँ पे पॉइंट्स पुट कर दिया। इस पॉइंट्स को पुट करने के बाद हमने ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ठीक है ना। और ये जो पॉइंट्स है सारे पॉइंट को हमने प्लॉट किया, उसका ग्राफ को ड्रॉ किया, तो ये जो पैराबोला हमारा है, देखिए दो एक्स के दो अलग अलग पॉइंट पे कट कर रही है। यहाँ पे कितना है, माइनस वन जीरो है, ये फोर जीरो है। तो minus one zero means minus one पे ये जीरो आ रहा है। तो इस जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है उसका एक जीरो क्या कहलाएगा, माइनस का वन, और दूसरा क्या कहलाएगा, प्लस का फोर कहलाएगा। आई होप आपको सारी बातें क्लियरली समझ में आ रही है, समझ में आ रहा है ना। तो ये जो आपका है किसके लिए था, ये ये था y is equal to में एक्स स्क्वायर माइनस में थ्री एक्स माइनस फोर का ये आपका है। बात समझ में आ रही है।
क्लियर इतनी बातें? तो आपको क्या करना है, इसे नोट डाउन कर लिए हैं। इसके बाद हम देखते हैं क्यूबिक पॉलिनोमियल पे। अब इसी टाइप से मैं क्यूबिक पॉलिनोमियल को बताता हूँ आपको, ठीक है ना। क्यूबिक पॉलिनोमियल में आपको तो पता है क्यूबिक पॉलिनोमियल का जो हमारा होता है जनरल फॉर्म, वो होता है ए एक्स क्यूब प्लस में बी एक्स स्क्वायर प्लस में three sorry C x plus में डी, जहाँ ए हमारा जीरो से इक्वल नहीं होनी चाहिए, है ना। तो हम यहाँ पे मैंने क्यूबिक पॉलिनोमियल में डायरेक्टली एक ले लिया, एक्स क्यूब ले लिया, ठीक है ना। और हमें पता है पी एक्स को हम <coughs> वाई बोलते हैं, तो वाई इक्वल टू में एक्स क्यूब हो गया, ठीक है ना। एक्स क्यूब इससे हमने पॉइंट्स ले लिया, जीरो पुट करने में जीरो होगा, वन पे वन आएगा, टू पे एट आएगा, माइनस वन पे वन आएगा, है ना, और टू पे माइनस टू पे कितना आएगा, एट आएगा। तो जीरो पे जीरो हमारा यहाँ होगा, वन पे वन यहाँ होगा, टू पे एट यहाँ होगा, है ना। पॉइंट्स को हमने प्लॉट कर दिया, इसको ग्राफ का हमने ऐसा किया। तो हमने जब इसको ग्राफ को किया वाई इक्वल टू में एक्स क्यूब को, ये हमने केस वन यहाँ पे लिख देता हूँ, केस वन पे, है ना। तो हमने यह देखा कि ये जो एक्स एक्सिस को ना बस एक ही पॉइंट पे कट करी है, जो पॉइंट यहाँ पे कट हो रही है, ये पॉइंट हमारा क्या है, ये एक्चुअली जीरो कॉमा जीरो है। तो एक्स की वैल्यू जीरो पे वाई की वैल्यू भी जीरो ही आ रही है। देखो ना, एक्स की वैल्यू जीरो पुट करने पे वाई की वैल्यू जीरो आ रही है ना। इसके मतलब यहाँ पे जो हमारा है इस पॉलिनोमियल का जीरो क्या कहलाएगा, जीरो कहलाएगा। जीरो पुट करने पे ही जीरो होगा और किसी पॉइंट पे जीरो नहीं होगा। तो यहाँ पे यहाँ पे zero of the polynomial x cube is कितना है, जीरो है। तो यहाँ पे कितने जीरो हो गए, वन जीरो। कितने जीरो हो गए, वन जीरो। आगे देखते हैं, हमने एक एग्जांपल और लिया है, एक्स क्यूब माइनस में क्या है, एक्स स्क्वायर है, ठीक है ना। ये हमारे <clears throat> Quadratic पॉलिनोमियल है। हमने यहाँ पे क्या किया, पॉइंट्स को पुट कर दिया। पॉइंट्स मैंने बहुत सारे लिए हैं, बट यहाँ पे जो रेड से मैंने इसे सर्कल कर रखा है, इसी पॉइंट्स को मैंने यहाँ प्लॉट किया है। एक्स की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो वाई की वैल्यू जीरो आएगी, एक्स की वैल्यू वन पुट करेंगे तो वाई की वैल्यू जीरो आएगी, माइनस वन पुट करेंगे तो कितना माइनस का टू आएगा, और भी टू पे फोर आएगा, ऐसा, ठीक है ना। अब हमने क्या किया, <clears throat> जीरो पे जीरो हमारा यहाँ पे होगा, वन पे जीरो, एक्स की वैल्यू वन, वाई की वैल्यू जीरो, तो वन पे जीरो यहाँ पे आएगा, टू पे फोर, एक्स की वैल्यू टू पे वाई की वैल्यू फोर यहाँ आएगी, ठीक है ना। उसके बाद कितना माइनस वन पे टू, एक्स की वैल्यू माइनस वन पे वाई की वैल्यू टू यहाँ पे आएगा। इस हमने ग्राफ को हमने ऐसे, ये ग्राफ को हमने यहाँ पे ऐसे ड्रॉ कर दिया, ठीक है ना। तो हमने क्या पाया, हमने यहाँ पे ये पाया। अब हमें देखना है कि एक्स एक्सिस को कितने पॉइंट पे कट कर रही है, दो पॉइंट पे कट कर रही है। वो दो पॉइंट क्या है, आप खुद देखें यहाँ पे, वो दो पॉइंट है, एक यहाँ पे कट कर रही है और एक यहाँ पे कट कर रही है, दो जगह पे। जहाँ पे यहाँ पे कट कर रही है, यहाँ पर एक्स एक्स की वैल्यू जीरो पे वाई की वैल्यू जीरो है, और यहाँ पे एक्स की वैल्यू वन पे वाई की वैल्यू जीरो है। तो जीरो और वन है ना, जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल क्या है, zeros of polynomial x cube minus में एक्स स्क्वायर जो हमारा ये है वो क्या है, are zero and one, zero और वन इसका क्या है, पॉलिनोमियल है। मतलब यहाँ पे कितने जीरोज हैं, टू जीरोज हैं। इस क्यूबिक पॉलिनोमियल का कितने जीरोज हैं यहाँ पे, टू जीरोज हैं। बात समझ में आ रही नहीं आ रही? यहाँ पे क्या था क्यूबिक पॉलिनोमियल का वन जीरो, यहाँ पे कितना आया टू जीरो। अब इस वाले एग्जाम्पल में देखते हैं, एक्स क्यूब माइनस का फोर एक्स है, ठीक है ना। अब यहाँ पे सेम हमने पॉइंट्स को ले लिया, ये देख लेंगे आप, है ना। पॉइंट्स लेने के बाद हमने क्या किया, जीरो पे जीरो यहाँ पे है, माइनस वन पे थ्री, है ना, एक्स की वैल्यू माइनस वन पे वाई की वैल्यू थ्री यहाँ पे आ जाएगी, है ना। फिर क्या माइनस टू पे जीरो यहाँ पे है, है ना, फिर वन पे माइनस थ्री आपका यहाँ पे है और जीरो पे टू यहाँ पे। हमने यहाँ से ग्राफ को ऐसे ड्रॉ कर दिया, ग्राफ दिख रहा है ना आपको क्लियरली। तो आप खुद देखें यहाँ पे कहाँ पे कट कर रही है, ये एक यहाँ पे कट कर रही है, एक जीरो पे कट कर रही है, एक यहाँ पे कट कर रही है। तो तीन प्लेसेस पे माइनस वन सॉरी माइनस टू पे कट कर रही है, जीरो पे कट कर रही है और प्लस टू पे जीरो कट कर रही है। तो इस क्यूबिक पॉलिनोमियल का जो जीरोज होंगे कितना आएगा, माइनस का टू होगा, जीरो होगा और टू होगा। माइनस टू पुट करेंगे यहाँ पे तो भी जीरो होगा, यहाँ पे माइनस का सॉरी माइनस टू पे जीरो होगा, जीरो पुट करेंगे तो भी जीरो होगा, और प्लस का टू पुट करेंगे तो, तो भी जीरो होगा। तो खुद देखें हमने एक्स की वैल्यू जीरो पुट की तो वाई की वैल्यू जीरो, एक्स की वैल्यू माइनस टू पुट की तब भी वाई की वैल्यू जीरो, एक्स की वैल्यू प्लस प्लस टू पुट किया तो भी जीरो। तो तीन जगह ये कट कर रही है, कितने जगह कट कर रही है, तीन। ये चार जगह नहीं कर सकती, क्यूबिक है ना ये, तो क्यूबिक एटमोस्ट थ्री जगह थ्री जीरो हो सकते हैं। क्यूबिक है तो एटमोस्ट कितने होंगे, थ्री, थ्री से ज्यादा नहीं। अभी नहीं कि आप चार जगह कट कर दें, चार जगह नहीं होगा। बात समझ में आ रही नहीं आ रही है? तो क्यूबिक एटमोस्ट थ्री जीरोज हो सकते हैं, या तो टू जीरोज होंगे या एक जीरोज होंगे या तो समझ में आपको बात आ रही है ना, यहाँ पे वन जीरो है, यहाँ पे टू जीरो है, यहाँ पे थ्री जीरोज है। इसलिए हमने यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिख दिया है we can see that there are at most three zeros. ज्यादा से ज्यादा कितने जीरो हो सकते हैं, तीन zero for any cubic polynomial. किसी भी क्यूबिक पॉलिनोमियल के लिए हमें हमारे पास ज्यादा से ज्यादा थ्री जीरोज होंगे, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक जीरो, यहाँ पे दो, यहाँ पे तीन जीरो है, ठीक है ना। तो इन जर्नल रिमार्क में लिख दिया, in general given polynomial px of degree n, degree n, the graph of y equal to px intersect the x-axis at most n points, at most n points, है ना। Therefore a polynomial px of degree n has at most n zeros. जैसे कि जब हम बात कर रहे थे क्वाड्रेटिक की, जब हमारा क्वाड्रेटिक था तो इसमें कितने थे, एट मोस्ट दो जीरोस थे। दो जीरोस मीन्स यहाँ पे दो जीरो होगा या एक जीरो या एक भी जीरो नहीं हो रहा था, नो जीरो था, नो जीरो, ठीक है ना। क्यूबिक में अभी हमने क्या देखा, क्यूबिक में या तो एक जीरो हो रहा है या तो दो या तीन, है ना। तो इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है एट मोस्ट एन जीरोज, जो डिग्री का है, यहाँ पे डिग्री कितना है, दो है, तो ज्यादा से ज्यादा कितने जीरो होंगे, दो जीरो। अगर यहाँ पर ए एक्स क्यूब है प्लस में मान लीजिए बी एक्स स्क्वायर है प्लस में सी एक्स है प्लस में डी है, ये क्यूबिक है, इसका हाईएस्ट डिग्री कितना है, थ्री है, तो इसमें हाईएस्ट जो हमारे जीरोज होंगे कितने होंगे, थ्री होंगे, थ्री या थ्री से कम, थ्री से ज्यादा नहीं, ठीक है। इतनी बातें, बस इतनी बातें थी, ठीक है ना। आपको पहले ये वाला पेज को नोट डाउन करना है, इससे नोट डाउन करने के बाद आपको ये नोट डाउन करना है, ठीक है। अब हम एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल वन में छह पॉइंट गिवन है, इसमें बताना है कितने जीरोज हैं। तो देखना एक्स एक्सिस को कितने पॉइंट में कट किया है, वन पॉइंट में, तो यहाँ कितना आएगा, वन जीरो, एक जीरो आएगा, वैसे लिख दो वन जीरो, ठीक है ना। ये कितने जगह कट करिए, दो जगह पे, तो यहाँ पे टू जीरोज, ठीक है, टू जीरो। ये कितने पॉइंट में कट कर रही है, वन टू थ्री, तो यहाँ पे कितने आएंगे, थ्री जीरोज। समझ में, सिंपल है। ये एक पॉइंट पे है तो वन जीरो, एक ही जीरो होगा, ठीक है ना। यहाँ पे कितने हैं, एक्स एक्सिस को वन पॉइंट पे है तो यहाँ पे कितना आएगा, वन जीरो।
वो जीरो क्या होगा नहीं पता, बट एक ही जीरो होगा, ठीक है ना। यहाँ पे कितने कितने करें, वन टू थ्री फोर, यहाँ पे फोर जीरोज, चार जीरोज होंगे, ठीक है ना। क्लियर थी बात है। इसके बाद देखिए एक्सरसाइज देखिए, अब देखिए यहाँ पे खुद देखिए आप, मैंने कहा ना एक्सरसाइज क्या है, एक मिनट का काम है, 2.1 ये एक्सरसाइज है। अब बताइए यहाँ पर जीरोज निकालने हैं, कितने जीरोज होंगे, ठीक है कि नहीं। तो बताइए एक्स एक्सिस कट कर रही है, नहीं कट कर रही है, तो यहाँ पे क्या आएगा, नो जीरो, या जीरो होगा ही नहीं, कट ही नहीं कर रही है एक्स एक्सिस को। यहाँ पे कितने जीरोज होंगे, एक्स एक्स वन पॉइंट पे तो वन जीरो, एक ही जीरो होगा। यहाँ पे कितनी पॉइंट में, वन टू थ्री, तो थ्री जीरोज। यहाँ कितनी पॉइंट में, दो पॉइंट में, तो यहाँ कितना आएगा, टू जीरोज। ये वन टू थ्री फोर है ना, यहाँ पे कितने, फोर जीरोज, और यहाँ पे वन टू थ्री है ना। अब ये मतलब ऐसा कट कर रही है, टच कर रही है ना, तो मतलब कट ही हो गया, ठीक है ना। तो one two three, three zeros, यहाँ पे थ्री जीरोज है। बात समझ में आ रही है? अगर बाय द वे कोई भी कॉन्सेप्ट और रह जाता है तो हम कमिंग वीडियो में, ठीक है ना, आपको बता देंगे। डियर आप मुझे कमेंट करके श्योरली बताएंगे कि आपको कितनी बातें समझ में आई है, और मैं जो कॉन्सेप्ट दे के बताता हूँ आपको, कॉन्सेप्ट जितना बताया मैंने, जैसे देखो इसको सॉल्व करने के लिए मैं तो दो मिनट में सॉल्व कर देता ना, आपको खुद समझ में आ रहा ना आपको। लेकिन जब कॉन्सेप्ट देना इंपॉर्टेंट था, इससे क्या होता है ना कि फिर आपकी बेस स्ट्रांग होती है। अपने फ्रेंड से शेयर कर दिया करें, आप वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दिया करें, ठीक है ना। सब्सक्राइब करना मत भूला करें, अगर चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर ले। बेल आइकन प्रेस करने के बाद अगर वहाँ पे ऑल का ऑप्शन आता है तो ऑल पे क्लिक कर दिया करें। इससे फ़ायदा ये है कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगा उसकी डायरेक्ट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी, ठीक है। अब हम मिलते हैं कमिंग वीडियो में। All the very best, bye, good luck, take care. अब इसे नोट डाउन कर लें।